हेलो फ्रेंड्स, जय श्री कृष्णा। मैं हूँ उमर, आपका स्वागत है मेरी किचन में। आज मैं आपके लिए लेके आई हूँ लोबिया की बीन्स की। ये देखिए, जो इस तरह की जो लोबिया होती है ना, हमारे यहाँ तो इस बीन्स को लोबिया बोलते हैं, आपके यहाँ इस बीन्स को क्या कहते हैं मुझे कमेंट सेक्शन में लिख के ज़रूर बताइएगा। तो आज मैं आपके लिए लेके आई हूँ लोबिया बीन्स और आलू की सब्ज़ी। खाने में बहुत ज़्यादा टेस्टी लगती है, बनाने में बहुत ही सिंपल और बहुत ही ईजी है और आप इसे टिफ़िन में भी लेके जा सकते हैं और साथ ही साथ बच्चों के टिफ़िन में भी इसे दे सकते हैं। तो चलिए इस इंटरेस्टिंग सी रेसिपी को शुरू करते हैं। तो ये आलू और लोबिया बीन्स की सब्ज़ी बनाने के लिए मैंने एक पैन में दो से तीन बड़े चम्मच के जितना तेल डाल दिया है। तेल को अच्छे से गर्म होने देंगे। मैं यहाँ पे सरसों का तेल यूज़ कर रही हूँ, आप चाहें तो कोई भी कुकिंग ऑयल यूज़ कर सकते हैं। जब तेल अच्छे से गर्म हो जाएगा तो इसमें डाल देंगे एक चौथाई चम्मच हींग और आधा चम्मच मैं यहाँ पे जीरा डाल रही हूँ। हींग और जीरे को अच्छे से चटकने देंगे तेल में, जिससे कि हींग और जीरे का फ्लेवर तेल में बहुत अच्छे से आ जाएगा। अब हम इसमें ऐड कर देंगे एक प्याज लिया है मैंने बारीक चॉप करके, ये इसमें डाल देंगे। मीडियम साइज़ का प्याज है ये। अब प्याज को भी हम हल्का सा सॉफ्ट और ब्राउन हो जाने तक फ्राई कर लेंगे। फ्लेम को हमें मीडियम रखना है। जब तक हमारा प्याज हल्का सा सॉफ्ट हो रहा है तब तक हम क्या करेंगे, एक दो तीन कलियाँ लहसुन की ले लेंगे, एक इंच अदरक का टुकड़ा ले लेंगे और चार पांच मैंने यहाँ पे हरी मिर्चें ली हैं, इसका हम पेस्ट बना लेंगे थोड़ा सा पानी डाल के। अब जब ये प्याज अच्छे से भून गया है तो हमने अदरक लहसुन और हरी मिर्च का जो पेस्ट बनाया है ना, वो इसमें ऐड कर देंगे। अदरक लहसुन और हरी मिर्च के पेस्ट को भी कुछ सेकंड के लिए इस तरह से भून लेंगे जब तक इसका कच्चापन नहीं निकल जाता है। अब हम इसमें कुछ सूखे मसाले ऐड कर देंगे। तो मैं यहाँ डाल रही हूँ आधा चम्मच हल्दी पाउडर और एक से डेढ़ चम्मच मैं इसमें धनिया जीरा पाउडर डाल रही हूँ। बस, और कोई मसाला हमें इसमें नहीं डालना है। लाल मिर्च आप चाहें तो हल्की सी डाल सकते हैं, मैंने चार पांच हरी मिर्चें डाली हैं इसलिए मैं इसमें लाल मिर्च का यूज़ नहीं कर रही हूँ। अब यहाँ पे मैंने ये lobiya ki fali को इस तरह से बारीक काट, मतलब लंबे लंबे छोटे छोटे टुकड़ों में काट लिया है। साथ ही मैंने दो आलू लिए हैं जिसको छोटे छोटे टुकड़ों में काट लिया है। अब इसको अच्छे से मिक्स कर देंगे मसाले में और दो से तीन मिनट तक इसी तरह से फ्राई कर लेंगे। इस दो से तीन मिनट फ्राई करने के बाद हम इसमें नमक ऐड कर देंगे और नमक ऐड करने के बाद फिर से इसको एक से दो मिनट के लिए इसी तरह से पहले हम भून लेंगे। इस तरह से भूनने से क्या होता है, जो भी एक्स्ट्रा मॉइस्चर होता है ना सब्ज़ी का, वो निकल जाता है और जब हम सब्ज़ी बनाते हैं तो वो ज़्यादा गीली गीली नहीं बनती है। ये सब्ज़ी मैं सूखी बना रही हूँ तो यहाँ पे मैंने एक से दो मिनट इसको और भून लिया है। अब बस हम इसमें दो टेबल स्पून के जितना पानी ऐड कर देंगे, जिससे कि जब हम इसको पकाएंगे तो सब्ज़ी नीचे से चिपकेगी नहीं। अब हम इसे ढक देंगे और ढक के इसे तब तक पका लेंगे जब तक सब्जियां अच्छे से गल नहीं जाती हैं। बीच-बीच में हम इसे चलाते भी रहेंगे जिससे कि सब्जियां नीचे तले पे ना चिपकें। और यहाँ पे मुझे छः से सात मिनट लगे हैं। सब्ज़ी देखिए बनके बिल्कुल तैयार हो चुकी है। आलू बहुत अच्छे से गल गए हैं और बीन्स भी आप देख सकते हैं कि बहुत अच्छे से गल चुकी हैं। इस सब्ज़ी को बनाने में टाइम बिल्कुल भी नहीं लगता है। ये फली भी बहुत जल्दी गल जाती है और आलू तो फटाफट गल ही जाते हैं। तो आप चाहें तो इसको बच्चों के टिफ़िन के लिए भी तैयार कर सकते हैं। सुबह सुबह इसको बनाने में आपको ज़्यादा टाइम भी नहीं लगेगा और ये बहुत कम तेल और कम मसालों में बनके तैयार हो जाती है। तो बस इसी स्टेज पे अब हम गैस को बंद कर देंगे और ऊपर से थोड़ा सा आप चाहें तो हरे धनिए की पत्तियां भी ऐड कर सकते हैं। तो बस अब इसे हम गर्मा गर्म सर्व कर लेंगे।
तो फ्रेंड्स, आप भी एक बार इस lobiya ki fali और आलू की सब्ज़ी को ज़रूर अपने घर में ट्राई कीजिए। ये खाने में बहुत ज़्यादा टेस्टी लगती है और ट्राई करने के बाद आपको रेसिपी कैसी लगी प्लीज़ मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं। वीडियो अच्छा लगा हो तो उसे लाइक ज़रूर कर दें और चैनल को सब्सक्राइब करने के साथ साथ बेल आइकन को भी प्रेस कर दें। Thank you.